नमस्काद दोस्तो आज हम लोग जानेंगे कि Greece कब होता है और कैसे मनाई जाता है क्यों मनाई जाता है तो सबसे पहले हम इसका introduction जानते हैं World Referenceenden वद्धवार 26 तारीक को 2024 को मनाई जाएगा क्योंकि इस दिन प्रसितन छेत्र जो प्रसितन छेत्र है उसे ही रेफ्रिजेशन एरिया बोलते हैं और मानजी उन में इसका बहुत ही महत्पूर युगदान रहा है रेफ्रिजेशन के आने से आपके हर काम को आसान कर दिया गया है जैसे कि आपके खाना को फ्रेस रखना, किताड़ों से उसे बचाना, जवारों से बचाना, खराब होने से बचाना, बहुत सारी चीज़े से जिसने आपको आराम पहुचाया है आज अगर हम बात करें, दुनिया में रेवरिजेसन एक बहुती महत्वपूर आपके जीवन यापन का साधन बन चुका है यह हमें भोजन और पेपदावतों को सुरच्छित रखने, बैक्टिरिया को विकास को रोकने के लिए और यहां तक की जीवन बचाने में मदद करता है रेवरिजेसन की मदद से हम ताजा, ठंडे, भोजन और पेपदावतों का भी लाब उठा सकते हैं कई दिनों तक हम अपने खाने को वहाँ पर सजोक रख सकते हैं जो खाना हमारा खराब नहीं होता है इसके लवा हमारा जैसे देश में यहां गर्मियों में तापान बहुत ही जादा बढ़ जाता है हमारे भोजन और पेपदावतों को सुरच्छित रखने के लिए इन रेफ्रिजिरेटरों का बहुत ही महत्पूर योगदान रहता है यह आपसे बेटर कौन जान सकता है वर्ल्ड रेफ्रिजेटररों डेए 20-24 हिस्ट्री की अगर हम बात करें तो विस्वे प्सितन दिस्वे दिवस 24 की जो इतिहास का पहला यांत्रिक रेफ्रियेटर बनाया गया था वो 300 साल पहले बनाय गया था उससे पहले कि अगर हम बात करें तो खाने और पीने की चीजों को ठंडा और बैक्टिरियों से सुरच्छित रखने के लिए एक तैखाना बनाया जाता था तैखाना या पानी के नीचे रखते थे जिससे वो खाना सुरच्छित रहता था लेकिन 300 साल के बाद रेफ्रिजेरेटर का उपयोग हुआ जिसके बाद में आपके खानों को सुरच्छित रखने के लिए रेफ्रिजेरेटर ने बहुत ही जादा महतपूर योगदान दिया आज रेफ्रिजेरेटर दिवस मनाय जा रहा है जहां पर आप उसके अविसकारों को पढ़ सकते हैं और जान सकते हैं कि उन्होंने हमारे लाफ के लिए रेफ्रिजेरेटर कैसे पेस किये उन सभी अविसकारों को के बारे में जानने और इससे सफल अविसकार को बनाने के लिए कड़ी मैनत कि हमारी जो दैनिक जीवन में हमारी मदद करता है आप इसका इतिहार जानकर प्रिशितन के महत्व पर वेबिनार आयुजित करते हैं आप यह भी पढ़ सकते हैं कि रेफ्रेजरेटर का सही तरीके से कैसे उपयोग कर सकते हैं और जलवाई परिवर्तन को कैसे कम किया जा सकता है इसके लवा इस दिन आप अपना समय फ्रेज को सजाने में बिता सकते हैं अगर आपको सजाने का बहुत ही ज़्यादा सौक है तो आप अपने फ्रेज पर मैगनेट लगा सकते हैं या फिश टिकर्स लगा सकते हैं आप अपने हिसाब से अपने फ्रेज को सजा सकते हैं और रेफ्रेजिरेटर दिवस या प्रसितन दिवस मना सकते हैं अगर आपको यह वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक से रहें सब्सक्राइब करना बिलकुल भूलिएगा धन्यवाद दोस्तों नमस्कार